हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। मेरा नाम है अभिषेक और बहुत ही ज़्यादा टाइम के बाद हम कर रहे हैं स्पीड टेस्ट कंपैरिजन। दोनों Xiaomi के फ़ोन है हमारे पास। ये है अभी जो लॉन्च हुआ था कल ही इसकी वीडियो चैनल पे दी है भाई Xiaomi 11T 5G। इसको कंपेयर करेंगे भाई इसके बड़े डैडी 10 Pro Max के साथ में, और दोनों स्मार्टफोन के बीच में से कौन सा ज़्यादा फास्ट है, डायमेंसिटी 810 वर्सेस स्नैपड्रैगन 732G। कितना डिफरेंस मिलता है परफॉर्मेंस का वो बता देता हूँ आपको जल्दी से। वीडियो अगर आपको पसंद आएगा तो वीडियो लाइक कर देना, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब ऐसी कमाल की वीडियोस के लिए। मेरे पास यार realme का 8s 5G भी है, इसके साथ इसका बैटरी ड्रेन टेस्ट आएगा चैनल के ऊपर, और स्पीड टेस्ट देखना है तो वो भी कमेंट कर दो। तो गाइस लेफ्ट में अपना 10 pro max और ये है 11T, मतलब ऐसे ही रखा है ताकि आपको ईजी रहे। और स्क्रीन की जो ब्राइटनेस है 100% की हुई है, दोनों के अंदर जो डार्क मोड है वो ऑफ कर रखा है, तो क्लियर डिफरेंस पता चल रहा है एमोलेड वर्सेज IPS। और ये IPS डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है भाई बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, मैंने कल वाले वीडियो में भी बताया। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं दोनों स्मार्टफोन को बेसिक सिस्टम बेस्ड ऐप से। तो फ़ोन डायलर से स्टार्ट करता हूँ मैं, और यहाँ पे 10 Pro Max से बेटर है, देख सकते हो। और यहाँ पे ओपन करते हैं, देख लो मैसेज एप्लीकेशन भी। इसके बाद यहाँ पे एप्पल डॉट कॉम खोल के छोड़ा था तो बेंचमार्क वाला ओपन हो गया, कोई बात नहीं। इसके बाद हम यहाँ पे एप्पल डॉट कॉम भी खोल लेते हैं दोनों ही फ़ोन्स के अंदर। तो यहाँ पे हल्का सा ही डिफरेंस है, कोई ऐसा मेजर डिफरेंस नहीं है, लेकिन स्क्रीन क्वालिटी में डिफरेंस है। AMOLED versus IPS, 90 hertz versus 120 hertz, तो वो एक चीज़ है। एक्स्ट्रा स्मूथ है भाई 10 Pro Max का जो डिस्प्ले है, इसके 90 हर्ट्ज़ के कंपैरिजन में। सेम प्राइस है भाई, एक ही हज़ार का डिफरेंस है, तो क्या ही सेंस बना रहा है ये वाला डिस्प्ले। सेटिंग्स ओपन करते हैं दोनों फ़ोन में, देख लो भाई। इसके बाद कैलकुलेटर ओपन करते हैं, तो इतना कुछ मेजर डिफरेंस नहीं है। TWITTER ओपन करते हैं, एक बार ना मैं यार स्क्रोलिंग स्पीड चेक कर लेता हूँ दोनों की। तो 10 Pro Max को देखो भाई कैसे अटक रहा है TWITTER के अंदर। तो यही चीज़ है जो मैंने 10 Pro Max के अंदर नोटिस करी थी। देखो भाई हल्का हल्का ना जिटर आपको दिख जाएगा 10 Pro Max के अंदर, जबकि ये जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चल रहा है। जो CPU है ना भाई वो इसका हल्का सा ज़्यादा बेटर है इसके कंपैरिजन में, लेकिन GPU वाइज एड्रीनो का यही बेटर है हमारा। यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो यार, काफ़ी सारी मज़ेदार चीज़ें हम यहाँ पे शेयर करते रहते हैं, पोल्स वगैरह भी चैनल के चल रहे हैं, फ़ोन्स वगैरह के बारे में अपडेट वगैरह देता रहता हूँ। यूट्यूब ओपन करते हैं दोनों फ़ोन्स के अंदर, और देख लो भाई अगेन यहाँ पर ये पहले आया है। कल वाली वीडियो ओपन कर देते हैं,
ओके गूगल, गोंद के लड्डू की।
यहीं से रिज्यूम करेंगे। चलते हैं INSTAGRAM के अंदर, और INSTAGRAM देखो भाई कितनी ज़्यादा जल्दी लोड कर देता है ये। और यहाँ पे चलते हैं मेरी प्रोफाइल के ऊपर, अगेन भाई देख लो कितना डिफरेंस है। एक रील ओपन कर देते हैं भाई, रील्स वगैरह मैं INSTAGRAM पे ओपन करता हूँ तो फॉलो कर सकते हो, बहुत ही तगड़ी वहाँ पे चीज़ें मैं शेयर कर रहा हूँ आजकल। तो ये वाली रील देख लेते हैं, होम पे चलते हैं, प्राइम वीडियो ओपन कर लेते हैं दोनों के अंदर। और यहाँ पे भाई डायमेंसिटी में भाई लोडिंग ही नहीं हो रही है। काफ़ी सारी ऐप्स में मैंने नोटिस किया है का, काफ़ी ज़्यादा जल्दी ये ऐप्स को यहाँ पे ओपन करता है। स्ट्रीम क्वालिटी भी देखो दोनों के अंदर बराबर है भाई। तो देखो भाई दोनों में HD का सपोर्ट आ रहा है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहीं से रिज्यूम करके देखेंगे बाद में इसको। Amazon ओपन कर लेते हैं दोनों में, और देखो भाई डायमेंसिटी वाले फ़ोन में कितनी <laughs> जल्दी ज़्यादा जल्दी ओपन हो जाती है वाली ऐप। ये वाला पेज खोल देते हैं दोनों के अंदर, अगेन डायमेंसिटी फास्टर है। अब चलते हैं यहाँ पे BGMI ओपन करते हैं भाई, दोनों में सबसे ज़्यादा रिक्वेस्टेड चीज़ होती है ये।
भाई देख लो बहुत ही कम डिफरेंस है, ऐसा कोई ह्यूज डिफरेंस नहीं आया है। लेकिन वैसे यहाँ पे ना ten pro max late open करता है इसके कंपैरिजन में। देखो दोनों में स्मूथ अल्ट्रा है, बैलेंस पे देख लो अल्ट्रा है, दोनों में एच डी हाई है, ऐसी कोई भी सेटिंग्स कुछ बहुत ज़्यादा तगड़ी नहीं है दोनों के अंदर। लेकिन परफॉर्मेंस के मामले में थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है, जायरो के मामले में भी मस्त है हमारा 11T, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एसफॉल्ट 9 ओपन करता हूँ दोनों में, देख लेते हैं। भाई ये 11T आ चुका है यहाँ पे, और इसके अंदर भी 60 एफ पी एस का सपोर्ट नहीं है, इसमें भी नहीं है। इसके अंदर डुअल स्पीकर तो है, नीचे एक है एक ऊपर है ईयर पीस में, नीचे का ब्लॉक करता हूँ देखो तो भाई बहुत कम आवाज़ आती है, और स्क्रीन की क्वालिटी तो आपको पता चल ही रही है। लेकिन इसके अंदर अगर हम वॉल्यूम को कम कर देते हैं और इसकी स्पीकर की वॉल्यूम मैं बढ़ाता हूँ तो भाई इसके स्पीकर्स देखो बेटर हैं। यहाँ देखो इससे अगर करता हूँ तो ऑलमोस्ट बराबर सी आवाज़ आती है। तो स्पीकर के मामले में भाई हमारा note 10 pro max better है क्लियरली, और डिस्प्ले के मामले में भी। सबवे सर्फर्स यहाँ पे ओपन कर देता हूँ, चेक कर लेते हैं एक बार। अगेन भाई देख सकते हो कितनी जल्दी आ गया है ये, बहुत बड़ा ह्यूज डिफरेंस नहीं है, लेकिन हाँ डिफरेंस आपको मिलता है। कैमरा ओपन करता हूँ दोनों ही फ़ोन्स के अंदर, देखो भाई कैमरा भी ये बहुत जल्दी यहाँ पे लोड कर देता है। तो यहाँ पे एक बारी फ़ोटो क्लिक करके देख लेते हैं हम। तो देखो भाई दोनों ने फ़ोटो क्लिक कर दी है। प्रोसेसिंग हालांकि उसने ज़्यादा जल्दी कर दी थी, कोई बात नहीं। चलो होम पे चलते हैं। अब यहाँ पे ना ram management चेक कर लेते हैं दोनों का। फ़ोन डायलर तो दोनों में रिफ्रेश है भाई, phone dialer, messages refresh note 10 pro max में, क्रोम दोनों ने रीलोड किया है, सेटिंग्स रीलोड, कैलकुलेटर मेमोरी में है दोनों में I think. Twitter check कर लेते हैं। तो भाई ये देखो इसने रीलोड कर दिया है, यूट्यूब दोनों ने रीलोड कर दिया है, INSTAGRAM तो दोनों में INSTAGRAM तो खुला हुआ है, वहीं से रिज्यूम किया है मतलब वो। और प्राइम वीडियो में हमने वो मूवी प्ले करके छोड़ी हुई थी तो वहीं से रिज्यूम किया है दोनों ने, तो ये अच्छी बात है। BGMI देख लेते हैं। तो BGMI note 10 pro max में आई थिंक दोनों में ही रीलोड हो गई भाई। Asphalt 9, note 10 pro max ने एसफॉल्ट 9 को मेमोरी में रखा है, जबकि इसने रिलोड कर दिया था। सबवे सर्फर्स, सबवे सर्फर्स भी note 10 pro max में मेमोरी में है। Amazon एप्लीकेशन देख लेते हैं, तो Amazon एप्लीकेशन भी note 10 pro max में यहाँ पे मेमोरी में है भाई। और हल्का हल्का ग्लिच आपने देखा दोनों में मिला था अभी, और कैमरा दोनों में मेमोरी में है। तो ram management के मामले में मैं यार Xiaomi के फ़ोन उतने ज़्यादा कमाल के नहीं होते हैं, लेकिन note 10 pro max थोड़ा सा बेटर परफॉर्म कर रहा है इसके कंपैरिजन में, क्लियर कर देते हैं। तो ये देख सकते हो एन टू टू का स्कोर है। सी पी यू जी पी यू के मामले में देख लो भाई, यहाँ पे जी पी यू इसका बेटर है स्नैपड्रैगन में, और इसके अंदर सी पी यू हल्का सा बेटर है, लेकिन मोर ओवर बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है स्कोर के बीच में, देख सकते हो डिफरेंस। स्टोरेज speed test देख लो भाई, इसके अंदर U F S two point two S में U F S two point one है, तो स्कोर का भी डिफरेंस यहाँ पे पता चल रहा है क्लियरली, काफ़ी बेटर है ये वाली स्टोरेज, ऑलमोस्ट डबल पावरफुल है।
हमारे 11T की इसके कंपैरिजन में, इसलिए यहाँ पर बेटर ऐप ओपनिंग टाइम हमें देखने के लिए मिल रहा है। और उसके बाद यहाँ पे गीक बेंच भी रन किया था, उसके स्कोर्स भी ऑलमोस्ट बराबर से, ऐसा कोई ह्यूज डिफरेंस नहीं मिलता है हमें दोनों में। So guys that's it for this video. दोनों की जो परफॉर्मेंस है वो सही है। मेरे को जो परफॉर्मेंस है ना वो उसकी यूज़र इंटरफेस के अंदर ना मेरे को थोड़ी सी ज़्यादा बेटर लगी है डायमेंसिटी 810 के साथ में, लेकिन बाकी सारी चीज़ें ना यहाँ पर बेटर मिलती है आपको note 10 pro max के अंदर। तो भाई क्लियरली बेटर फ़ोन है redmi note 10 pro max। इसको भाई बिल्कुल भी बाय मत करो, पता नहीं क्यों ही इसको Xiaomi ने निकाला है 5G के चक्कर में। 5G को छोड़ दो भाई, 2-3 साल तक 5G इंडिया में नहीं आने वाला है, और आएगा भी तो भाई कितना हम इसे यूज़ करेंगे, कितना महंगा होगा वो कुछ पता नहीं है। तो भाई इसको जाओ और ले सकते हो, नहीं तो वेट करो, जो Xiaomi के Note 11 सीरीज आने वाली है उसका वेट कर सकते हो। तो गाइस अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना यार। Note 10 Pro Max का एक फुल रिव्यू लाने वाला हूँ मैं काफ़ी लॉन्ग टर्म यूज़ के बाद में, तो उसके लिए चैनल को Subscribe कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।